World resources, first the contents, definition of resources, the natural resources, types of natural resources, the renewable resources and non-renewable resources. First, let we define what is resource. Resource हम किसे कहते हैं? नॉर्मली हम एक आम लैंग्वेज में भी जब हम जो जहाँ से हमें कोई बेनिफिट मिल रहा होता है कहते हैं हमारा वो रिसोर्स है। जैसे बुक को हम पढ़ने के लिए यूज़ करते हैं, नॉलेज गेन करने यूज़ करते हैं, तो हमारे नॉलेज का रिसोर्स क्या है? बुक्स हैं। ठीक है, बुक्स का आगे रिसोर्स हमारे पास लाइब्रेरी हो सकती है। सेम is a thing कि रिसोर्स बेसिकली एक ऐसा स्टॉक है, एक ऐसा रेजरवार है जहाँ से हम कोई चीज़ अपनी ज़रूरत के वक्त अपनी एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए यूज़ कर सकते हैं या ले सकते हैं। तो actually resource is actually stock, stock or any, any kind of you can say the stored material from where we can use that material when we are needing for that material. What का type of natural resources are there? अगर हम चूँकि नेचुरल रिसोर्सेज की बात करते हैं कि नेचर के अंदर कौन से रिसोर्सेज हैं। अच्छा, पहली बात यह है कि जब हम वर्ड्स नेचुरल यूज़ करते हैं तो it simply means कि वो चीज़ें जो ह्यूमन एफर्ट के बगैर हैं, जो ऑलरेडी नेचुरली क्या करती हैं, एग्जिस्ट करती हैं। तो सिमिलरली नेचुरल रिसोर्सेज से मुराद they are those resources which are present in nature without the effort of human. Human के एफर्ट के बगैर जो ऑलरेडी चीज़ें नेचर के अंदर मौजूद हैं, they are actually and they are benefiting us, वो जो हमें बेनिफिट दे रही हैं वो सारे के सारे क्या हैं, they are the natural resources. अब नेचुरल रिसोर्स की अगर हम बात करें, नेचर के अंदर जितने भी चीज़ों से इंसान ह्यूमन बेनिफिट ले रहा है, there are natural resources. Sunlight से हम बेनिफिट लेते हैं, it's a natural resource. Air से हम बेनिफिट लेते हैं, it is a natural resource. Gravitational force से हम बेनिफिट लेते हैं, तो ग्रेविटेशनल फोर्स से जो अर्थ की ग्रेविटेशनल फोर्स है, this is also the natural resource है। सिमिलरली वाटर, वाटर एक नेचुरल रिसोर्स है, विंड एक नेचुरल रिसोर्स है, plants, animals, these are all the natural resources. What are different type or what is the classification of the natural resources? Natural resources को we can divide them broadly in two categories. दो बड़ी कैटेगरीज के अंदर हम नेचुरल रिसोर्स को डिवाइड कर सकते हैं। One is the renewable natural resources and other one are the non renewable natural resources. अच्छा, वर्ड से आपने इसको इंडिकेशन हो जाती है, renewable and the non renewable resources. तो first the renewable resources. Renewable natural resources are those resources which can be renewed, जिसको हम दोबारा क्या कर सकते हैं, रीजनरेट कर सकते हैं, जो दोबारा रिसाइकल हो सकते हैं, जो दोबारा अवेलेबल होते हैं। Meaning if we are have utilize them, so after utilization they are again जब प्रोड्यूस्ड, जो दोबारा जो प्रोड्यूस होते हैं दे आर रिप्लेस्ड बेसिकली, वो दोबारा से क्या होता है कि नए सिरे से प्रोड्यूस हो सकते हैं। या ऐसे रिसोर्सेज जो कभी ख़त्म नहीं होते हैं, they are the renewable resources. और रिन्यूएबल रिसोर्स के हमारे पास जो एग्जांपल है they are the water. Water एक रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, किस लिहाज से? क्योंकि मुसलसल जो है वो रेनफॉल या फिर जो हमारे पास रिजर्वायर्स हैं, एक साइकिल वाटर का चलता है, जिसकी वजह से ये एक रिन्यूएबल रिसोर्स है। सिमिलरली सनलाइट, नेचर ने, कुदरत ने सनलाइट एक हमें कांस्टेंट जो है वो प्रॉपर एक जो है वो रिसोर्स दिया हुआ है जो कॉन्स्टेंटली हमें जो बेनिफिट कर रहा है। दैट इज़ नॉट, अगर हम इसको जितना मर्जी यूज़ करें ये जो है एग्जॉस्ट नहीं होने जा रहा। तो this is the renewable resources. तो ये रिन्यूएबल है, ये नहीं कि ये ख़त्म नहीं होने जा रहा, that is constantly available. Air, air जिस तरह से है इस तरह से बायोमास, बायोमास से मुराद है नेचुरल डाइवर्सिटी जिसके हम प्लांट्स और एनिमल्स वगैरह जो है वो आ जाते हैं। तो यहाँ इसकी चीज़ अपने जहन में रखनी है। रीन्यूएबल का मतलब ये नहीं है कि वो हंड्रेड परसेंट ही आप उसको जो है वो रिन्यूएबल है, ये एक टर्म है, बड़ी फ्लेक्सिबल टर्म है। जैसे आप सनलाइट को जितना मर्जी यूज़ करेंगे वो तो रिन्यूएबल है, वो तो कांस्टेंट सोर्स है, लेकिन अगर वाटर को आप ओवर एक्सप्लॉइट करेंगे, ओवर एक्सप्लॉइट का मतलब है कि वाटर को अगर आप कंटामिनेट कर देंगे तो पोल्यूशन की वजह से अल्टीमेटली क्या होगा कि जो वाटर है इसकी पोल्यूशन की वजह से ये यूज़फुल, ये अवेलेबल नहीं होगा। Same is the case biodiversity है, प्लांट्स और एनिमल्स हैं, ये रीन्यूएबल हैं लेकिन इनकी एक ख़ास लिमिट है। अगर इनको आप लिमिट से ज़्यादा एग्जॉस्ट कर देंगे, इसको बहुत ज़्यादा प्लांट, जैसे अगर डिफॉरेस्टेशन कर देंगे, अगर प्लांट्स जो एनिमल की स्पीशीज़ हैं अगर हम उसको ओवर हंट कर देंगे तो या फिर ओवर यूज़ कर देंगे तो अल्टीमेटली फिर ये चीज़ें भी क्या हो जाएंगी, दे ये they will also be not available for us. तो रीन्यूएबल की टर्म जो है तो ये बेसिकली एक लिमिटेड वे के अंदर हम कह सकते हैं कि आप उसको यूज़ करेंगे तो ये दोबारा चीज़ें जो है अवेलेबल होंगी। Non renewable resources, non renewable resources actually those resources which are not available once they are used. जब एक दफ़ा आप यूज़ कर लें तो उसके बाद आप उसको दोबारा जो है they are not no more available. अब इसके अंदर हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं कि जो एक दफ़ा एग्जॉस्ट हो गए, ख़त्म हो गए, दोबारा हमें अवेलेबल नहीं होंगे, उसकी बड़ी बड़ी एग्जांपल्स हमारे पास जो है वो जो ऑयल है। ऑयल का आपको पता है कि अगर आप वर्ल्ड वाइड भी देखते हैं कि जो अभी जैसे मिडल ईस्ट के अंदर ऑयल के जो है रिजर्वायर्स हैं, तो साइंटिस्ट का ये ख्याल है कि नेक्स्ट फोर्टी टू फिफ्टी ईयर्स के बाद जाकर ये रिसोर्स जो है वो बहुत एग्जॉस्ट हो सकते हैं, ख़त्म हो सकते हैं। Same the case natural gas, जो सुई गैस हम इस्तेमाल करते हैं सिलेंडर्स में या फिर घरों में जो है, this is also the non renewable resources. Fossil fuels इनको कहते हैं, ऑयल और गैस दोनों को, कि जब एक दफ़ा ये इस्तेमाल हो जाएंगे तो फिर इसके अंदर ज़मीन के अंदर इनकी लिमिटेड सप्लाई मौजूद है। Once they are used they are no more available, दोबारा अवेलेबल नहीं होंगे। सिमिलर मिनरल्स।
मिनरल जो है, यानी कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो मेटल्स जो अर्थ के अंदर मौजूद हैं, मेटल नॉन मेटल्स हमारे पास जो आती हैं, जैसे हमारे पास जो वो आयरन है, आयरन के अलावा गोल्ड है, कॉपर है, फास्फोरस है, ठीक है, सल्फ़र है। ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो मेटल्स और नॉन मेटल जो मौजूद है, जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स ज़मीन के अंदर मौजूद हैं, they are also non renewable resources. उनकी ख़ास लिमिट मौजूद है, once they are used there will be no more available again.